केशव जी ने मुझे ईमेल भेजी। उन्होंने कहा, उन्होंने शिकवा किया कि हारिस भाई आप सबको सबको भक्त कह देते हैं। <laughs> और इसी तरह का एक शिकवा मेरे से गोरे ने भी किया, नॉर्वे के गोरे ने, वो इंग्लिश वाली स्ट्रीम में करूँगा। उसने कहा यार हारिस साहब हर एक कोई राइट विंग कह देते हो। <laughs> भाई हिटलर लेफ्ट विंग था, जोसेफ स्टालिन लेफ्ट विंग था, ये सारे लेफ्ट, ये बात ठीक है, लेकिन आजकल की दुनिया, खैर उसका कॉन्टेक्स्ट में, तो उन्होंने ये केशव जी ने कहा कि भाई मैं हिंदुत्व को मानता हूँ, लेकिन मैं जो ये जो ये जो रेडिकल हिंदू फंडामेंटलिस्ट है मैं उनके खिलाफ हूँ। ये जो मुसलमानों पे अगर कोई जुल्म करता है तो मैं उनके सपोर्ट में नहीं हूँ, वगैरह वगैरह। तो कहते हैं मैं हिंदू भक्त हूँ और हिंदुत्व को मानता हूँ। तो मैंने आपको केशव जी एक ये बात कहनी है, मुझे आपकी नीयत के ऊपर कोई शक नहीं, मुझे आपके खलूस के ऊपर कोई शक नहीं। मैं आपको ये एक समझाना चाह रहा हूँ और आप प्लीज मेरे पर ये लॉजिक ना अप्लाई कीजिएगा कि भाई तुम्हें पता नहीं। जैसे आपके संजय दीक्षित को मैंने टीका लगाया, मैंने कहा आओ भाई बात कर लो, हमें नॉलेज दे दो आप, लेकिन वो डरते हैं, उन्हें पता है, वो चाहे मेरे सामने रामायण खोल के बैठ जाए मुझे उसका नहीं पता होगा, लेकिन जो यूनिवर्सल आर्ग्यूमेंट्स है ना उसके सामने ये लोग एक मिनट नहीं रुक सकते। तो मैं उस तरह का यूनिवर्सल आर्ग्यूमेंट आपके सामने रखता हूँ। देखिए मुसलमान, इमरान खान की एग्जाम्पल, मॉडर्न मुसलमान, वो जबरदस्त जिंदगी उसने गुजारी, मॉडर्न जिंदगी गुजारी, पूरी दुनिया घूमा, दुनिया की हर सौगात को चखा उन्होंने, खान साहब ने। लेकिन उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को इस्लामी मुल्क होना चाहिए क्योंकि इस्लाम बाय नेचर सेक्युलर है। बहुत बड़ी पॉपुलेशन मुसलमानों की ऐसी है जो ये समझती है कि इस्लाम बाय नेचर सेक्युलर है, तो हमें सेक्युलर मुल्क बनाने की क्या जरूरत है, हम अगर इस्लामी मुल्क बन जाए तो इस्लाम से सेक्युलर हो जाएगा। तो उसी तरह का मुझे लगता है ये, और आपको पता है कि ऐसी कोई बात नहीं है, इस्लाम होना ऑक्सीमोरॉन है, ये दोनों चीजें म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं, ये एक जैसी हो ही नहीं सकती साथ। या तो इस्लामी मुल्क बनेगा, चाहे जितने मर्जी राइट्स आप माइनॉरिटीज को कहें कि हमने दे दिए, लेकिन वो सेक्युलर नहीं हो सकता अगर आपने इस्लामी, क्योंकि एक रिलीजन है उसका वर्ल्ड व्यू हैवी हो जाता। उसी तरह हिंदुत्व वाले लोग जो हैं वो कहते हैं भाई हिंदुत्व जो है आप बड़ा वो एक लॉजिकल व्यू है, एक हम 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 तो मानते ही लॉजिकल चीजों को, मान लिया आप उसको लॉजिकल चीजों को मानते हैं, लेकिन आप उसमें आपका एक बैगेज है हिंदू हिंदू का, हिंदुइज्म का, सनातन धर्म का। मान लिया दुनिया का सबसे अच्छा धर्म है सनातन धर्म, लेकिन उसका एक बैगेज है कि वो एक सनातन धर्म है, एक आइडियोलॉजी है। अब उसके साथ हर बंदा नहीं चल सकता, आपको उसको अपने आप से लहदा करना, अगर आपने अपने आप को ट्रूली लिबरल या सेकुलर मानना है तो आपको करना। अब आप कहते हैं कि अच्छा चलो मैं भक्त हूं, मैं अपने आप को सेकुलर नहीं कहता, मैं सनातनी हूं, मैं मानता हूं सनातन धर्म को, ठीक है। अब आपको ये भी पता होगा इमरान खान भी मुसलमान है, लेकिन इमरान खान जहादी तो नहीं है। इमरान खान ने तो कभी कभी कोई वायलेंस वाला काम नहीं किया होगा, मुझे पता है इमरान खान तो जानवरों से भी बड़ा प्यार करता।
कभी उसने कभी किसी को नहीं मारा, तो वो जिहादी तो नहीं है। लेकिन बहुत सारे और मुसलमान हैं जो जिहादी भी हैं, तो हैं तो दोनों मुसलमान। तो उनकी डिग्रीज हैं, डिफरेंट डिग्रीज हैं। आप कह सकते हैं हाँ भाई ये ऐसा है मुसलमान, एक मॉडर्न मुसलमान है, अमन पसंदी वाला, फिर आप कह सकते हैं वो उसामा बिन लादेन भी है। तो उसी तरह भक्तों में भक्त, जिसको मैं भक्त कहता हूँ, मुझे पता है उसके लिटरल मीनिंग जो आप लोग कहते हैं भक्त का मतलब वो होता है जो, जो बड़ा वो हो, जो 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 फॉलो करता हो एक एक तरीके का, आ, क्या उसकी लिटरल डेफिनेशन होगी, मुझे मुझे उसकी समझ है, तो वो तो ठीक है। ये देखो अब ये भक्त आ गया ना, अब ये कह रहे हैं इमरान खान जहादी, उसने भारत पर जहाद हमला करवाया। कब करवाया ओए ढक्कन? कहाँ के यार ये ढक्कन लोग उठ के आ जाते हैं। भक्त शुरू हो गए अभी तो भक्तों, अभी तो तुम्हें टीका मैंने लगाया नहीं, हारिस एथियस्ट जहादी। ऐसे चलो, तो ये अगर आप भक्त हैं तो अनफॉर्चुनेटली ये लोग जो हिंदू फंडामेंटलिस्ट हैं, मैं उनको भक्त कहता हूँ, जो हिंदू नेशनलिस्ट हैं, मुझे तो नेशनलिज्म भी नहीं पसंद। तो जिनको मैं ये कहता हूँ उनको मैं कहता हूँ अनफॉर्चुनेटली अब उसी तरह हो जाता है जैसे मुसलमान। मेरा कहने का मकसद ये है, जब हम उसामा बिन लादेन को कहते हैं मुसलमान, रेडिकल मुसलमान है, तो मुसलमानों को भी तकलीफ होती है, यार ये तो मुसलमान नहीं है, हम हैं असल मुसलमान, हम जैसे जो मॉडर्न गाने गाने वाले मुसलमान हैं, हम हैं असल मुसलमान, उसामा बिन लादेन असल मुसलमान। उसी तरह आप लोग जो कह रहे हैं कि ये हिंदू फंडामेंटलिस्ट जो है उनको भी भक्त बोल रहे हो, तुम हमें भी भक्त बोल रहे हो, वो भक्त नहीं, हम भक्त हैं। सो you know ये एक baggage unfortunately we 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 don't we do not like it, and इसी की वजह से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको हम करते हैं।
मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे PayPal या Patreon पर ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।